वेल्कम टेकवेटर गुरू मैं आपको अभीकास आपके अपने चनल आफिस आउत करता हूं तो आपने अगर अभी तक चैनल वह सब्काइब नहीं किया तो पहले जाएं चैनल वह सब्काइब करें बैल आइकन को प्रेस करें जिस्ते कि आपको सबसे पहले लेटर इंफॉर् आपके पास नहीं अभी तक आप न्यू श्टुटेंट है तो वाट्सप नमबर मैंने दिया हुआ वीडियो को डिस्क्रिप्सन में हर वीडियो को टाइटल में आप जाके वहां से उसको कॉपी पेश करें आप मोवाइल अपने शेप करें और मैं उसको मैसेज करें मैं मैं आपकोसे को फेसे रिकॉल कर दे रहा हूं किस परकार से नमबर करके अपना पीडियो कर सकते हैं और guest paper भी आपको उतना ही दाम में आपको मिल जाएगे तो जिन लोगं के पाद अभी तक guest paper या PDF के नोट नहीं है mock test के नोट नहीं है तो ज़रूब भाई कर लें वो आपके आगे भी आपके काम आएगे तो चलिए देखते हैं आपको मैं कुछ समझाने कोशिस करता हूँ paper के माद्यम से मेरे पाद दो paper से डब लेबल है ये 2019 जुलाइ का paper है तो मैं आपको कुछ चीजे बता दू पहले आपको बात करते हैं किस पकार से भरना क्या है कि आप गलती कहां करते हैं और क्यों आपको number नहीं मिल पाते हैं तो सबसे बहले आपना roll number लिखेंगे जो आपको roll number मिला है आपके admit card में आपको OMR seat number जो आपको OMR में seat number मिला हुआ ये लिखें गलत बिल्कुल ना परहें इससे भी number आपके कर सकते हैं name of अपना नाम लिखें और अपना signature करें और answer push का number जो आपको copy वहाँ मिले की लिखने के लिए वो उस number उसमें लिखाओगा वो यहाँ number डाल दें इतना चीज आपने fill up करते हैं ये paper आपको घर के लिए मिल जाएगा हम बात करते हैं हिंदी या English का क्या matter है तो आपको हिंदी इंगलिस के लिए कोई दिक्कत नहीं है आपने माल लेए आपके admit card में हिंदी लिख के आया है और आपको एक्जाम इंगलिस में देना है तो भी आप इंगलिस में दे सकते हैं अगर आपके में English लिख के आगया और आप Hindi में देना चाहते हैं तब भी आप दे सकते हैं अब यहां देख लें प्रस्ट पुष्टे का Hindi और अग्रेजी में है और परिच्छार्ती उत्तर लिखने के लिए किसी एक भासा का chain कर सकता है तो अब आपको यहां पर साब साबनों दे दिया आपको जो कॉपी मिलेगी उसमें option मिलेगा हिंदी या इंगली यह आप तब ही decide करें जब आप question देख लें मालेगे यह paper आपको इस परकार से मिल जाए और एक part उठाएंगे तो उसके सारे question आपको attempt करने होते हैं और ऐसे करें कोशिस करें कि आपको जो part उठा रहा है उसके सारे question करें ऐसा ना करें कि आपने दो इसके कर लिए और एक आपने दूसरे part कर लिए तो आपको question कबर हो गया आपको number हो सकता है मिल जाए अगर examiner ना देखे लेकिन ऐसा ना करें अगर वो examiner आपने देख लिया तो हो सकता है नमबर काट भी सकता है चुकि ऐसा प्राबधान नहीं है आप एक question को उठाएं तो उसको ही करें बाकी और लोग क्या बताते हैं वो उसको नहीं मालूब है जो नियम है आप उसको follow करें आपको सही से number मिलेंगे मैंने भी दिया हुआ है तो मैं आपको वह ही बताऊँगा जैसा exam दिया जाता है वो जो आपका pattern है तो जो portion आप उठाएं जो part आप उठाएं उसके सारे question attempt करें और एक भी question आपको नहीं छोड़ना अगर आप पास होना चाते हैं अगर आप तीन बार से चार बार से fail हो रहे है आपका last chance है last session है तो please एक भी question ना छोड़ें जो नए student है उनसे भी मैं बोल ला हूँ एक भी question ना छोड़ें आपको part 1 है आपका 40 number का जो आपका OMR वाला है यह आपका 40 number का है और इसमें कोई negative marking आपकी नहीं है मैं आपको बता दे रहा हूँ पासिक mark कितना है तो 40 में से आपको 20 number लाने है अगर 19 आते हैं तो यहाँ पे आपका आगी का part चेक नहीं होगा 19 आपका यह च आप अराम से इसमें 10 number आप पूरे पूरे इसमें कीश सकते हैं जो आपको off-null वाले मिलते हैं true and false वाले मिलते हैं 20 number आपके यहीं से आजाएंगे और बाकी जो है आपका ये match the column इसमें से आपके तीन चार भी सही हो जाते हैं क्योंकि ये दोनों कोसन आपको एक जैसे मिलत से लाइब टेस्स से बताएं उसको देख लें और जो पीडियो पर्चेस की आपने उससे देख लें बुख है आपके पास उससे देख लें तो आपके पास कम से कम 500 को सन हो जाएंगे तो आपको उसमें से मिल जाएगा basically मैंने आपको बताया shortcut की full form और extension हो गया HTML के question हो गया यह question आप basically आपको question मिल जाएंगे आप question उठाकर देख लें आपको जो भी question आए वो आपके इसी base space में पूछे गए कि आपको जो question आ रहा वही आप टिक करें बिल्कुली बगल वाले से ना पूछे हो सकता है कि उसने कभी पढ़ा ही ना हो साल भर और वो आज ही paper देने आया हो लेकिन उसने बोला कि नहीं इसका यह होगा तो आपने उसका देख के लगा दिया तो यह काम बिल्कुली बना कर चालिस के चालिस कोसन आप अपने आप ही करेंगे तब ही आपको सग्योगा अगर आप हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं आप हमारे साथ त्यारी कर रहे हैं लगातार शे महने से तो गारेंटी है कि आप paper जरूर निकाल लेंगे जितना चीज मैंने बताया जो वार्ट से बच्चे हमारे साथ चुड़े हुए हैं उनको गारेंटी कि वह आपना कोसन को जरूर हल कर लेंगे जैसा मैंने उनको बता जाए तो वही आप कोसिस करें बिल्कुल भी किसी की ना वहां पे देखें ना copy cheat करें जो आपको आ रहा वो लिखें कोसन लिखने का pattern में बता दे करेंने में कोन लेंगर जाना है कि कितने नमबर में क्तKYा किया ले जाना है आतको ले जाना अपको रीच्ट पहले आपको पहले पहले copy मिलें कि यह वाली 40 नंबर वाने यानि कि आपको पहले आपको OMR मिलेगी OMR में सारे टिक करते जाए गोले जब यह आपका complete हो जाए आदे घंटे में हो जाए 45 मिट में हो जाए आप second copy के लिए उनसे demand करें कि sir मेरा complete होगे हमें please copy दे दे तो आपके पाथ ज्यादा समय मिल जाए का कोसिस करें कि 45 मिट के अंदर आप complete कर ले तरीका में आप बता दिया है कोसन आप उठाते जाए एक एक करके और answer उसके लगाते जाए बिल्कुल भी अंदी ना लगाए पहले आप फोकस कर ले हिंदी वाला English भी देख ले इससे कि कभी कबार हो सकता है कि हिंदी आपको सेम नहीं मिलता जैसे कि यहाँ पर आपको जो पैटन मिला हुआ है उसमें 555 है 465 है तो और 2019 जुलाई की बात करें तो इसमें पैटन आपको कुछ अलग मिलेगा 654 है 564 तो इस प्रेकार से पैटन कुछ मिलता है तो आप पैटन की बात करें सिंपल सी भासा मैं आप आपको बता देता हूँ जो पैटन मिलेगा मालेजे 10 कोर्षन होंगे तो 44 नमर के साब से 10 दस दस चो के 40 यह हो गया बाकी 33 नमर के साब से इस पकार से हो सकता है या फिर 5-6-7 तो कुल मिला के आप मालेजे 10 से 12 कोर्षन आपको मापे हल करने होते हैं पूरे पार्ट को मिला के इस पतार से अगर आप देखें 4 यह 12 यहानि कि 4 सेक्शन होगा है तो 3-3 कोर्षन आपको मिलते हैं 4 यह बारा कोर्षन करने होते हैं और 12 इंटु पाच नमबर के साब से देखें तो 12 पंचे 60 नमबर आपके बंदते हैं जिसमें आपको only 30 नमबर लाना है यहनि कि 5 नमब कि यह आपको तीन पार्ट है तो यहाँ पर पूछा गया explain about multitasking operating system detail तो बहुत easy question है आप इसमें बिलकुल भी बिलकुल भी जो theory है उसको रटने कोसिस ना करें अब यहाँ पर आपको computer का जो multitask है उसके बारे बताना है तो आप daily basis बे computer को use करते हैं आपको पता है कि computer multitask किस परकार से करता है तो उसके बारे में ही लिखें कि आपको computer में यह RAM होती है इतनी hardics होती है यह processor होता है जिसके अनुसार यह आपका computer है वो multitask आपका कर सकता है जिसे कि speed पर कोई दिक्कत नहीं आती है आप एक साथ कई software को use कर सकते हैं तो इस परकार से बनाने के कुछिस करें computer के ही language लिखें आप कुछ बिल्कुल भी रटने ही जो नहीं क्योंकि अब आपके पास समय कम है यह उनके लिए है यूज करेगा जिन्हों जो आप महापिदा के answer भूल जाते हैं या फिर जिन्होंने अभी तक बिल्कुल नहीं पढ़ा आज वो कहाँ पी उठा रहा है क्योंकि मेरे पास मैसेज आ रहा है continue अभी भी किसा note दे दिए पीडिया दे दिए यानि कि उन्होंने अभी तक कुछ पढ़ा नहीं है total blank है एक दिन पहले भी आप cross कर सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको mind दोर सेट अप होना चाहिए आपको बाते लिखनी आनी चाहिए उसके भासा में उसके बाद ये नंबर है इसमें पूरे पूरे बने नंबर है अगर आप इसमें conversion कर देते हैं तो आपको पूरे 5 नंबर मिल गए तो आप देख सकते हैं तो ऐसे से question आपको मिलते हैं अब जैसे पहला question था इसमें 5 नंबर में आ आपको अगर लिख देते हैं तो आपको चार नमबर तो राम से मिली जाएंगे और second question में 5 में 5 नमबर पूरे तो आपके कितने नमबर हो गए यह हो गए आपके 10 में से 9 नमबर आपके पूरे हो गए आपको लाने कितने 30 नमबर तो इस पकार से नमबर आप calculation किया करें वहाँ तो इतना easy question है powerpoint के बारे में आप सब कुछ उसमें लिख दाले अब से बहले तो आप heading डाले powerpoint लिखने के तरीका मैं आपको बता दे रहा हूं simple वासा में आपको आगर आप पीडिया purchase भी करी कोई लिकर नहीं आप यहाँ बे heading डाले powerpoint इस पकार से आपने किया अब powerpoint हैं कब बना था यह सारे चीज़े और क्या कैसे फीचर होते हैं चीन से चाल आपने line लिखी चाल line आपकी इसमें हो गई ठीक है और इसके extension बगरा क्या होते हैं वो सब लिख दे इसमें जो जो आपको इसके बारे में पता है उसके point डाले कि इसमें slide slow होता है इसमें transaction होते है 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 इसमें designs होते हैं तो उसके बारे में 12 line जान है आप इसमें लिखते जाये खाये आनिमेशन होते हैं कोशन आपका कठी नहीं होता है सारा कोशन आपका सब आपको सिफ वहाई पर गैस करना किस परकार से आप इसका आंसर लिख पाते हैं उसके बिल्कुल यह सिंपल कोशन है एक डिटेल अबाउट सिस्टम सौफटर एन अप्लिकेशन सौफटर अब यह कोशन आपको मिलता है इ थोड़ा सा उसके बारे में आपको पता होना जी जैसे कि आपको सिस्टम सौफटर क्या होते हैं और अप्लिकेशन तो सिस्टम सौफटर जो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम को साथ प्री इंस्टॉल आपको मिलते हैं जैसे कि आपको आपको मिलते हैं यह आपके सिस्टम सौ करें वो सारे आपके application software कहलाते हैं तो इन्हीं के बारे में लिखते जाएं उनका क्या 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 यूज़ोजा कैसे बर करते हैं ज्यादा करें तो आपको इसमें explain करना है तो आप इसको सीधे यहाँ पे line लिखें इदर इदर लेके system software इदर लेके application software और point wise लिखते चले जाएं आपके 8 से 10 point बन जाएंगे आपका फूरा एक पेस का question complete होगा पांच में से आराम से आपको पांच नमबर मिल सकते हैं अगर आप इस पकार से लिखेंगे तो यह तरीका मैं आपको बता रहा हूँ इससे पहले ही मैं बता दूखा हूँ लेकिन काफी लोग छोड़ देते है question बिल्कुल भी आप question बिल्कुल ना छोड़ें जो पार्ट उठा है उसके सारे बिल्कुल यह theory based question है तो इसमें आप अराम से नमबर की सकते हैं अब उसके बाद जैसे कि जो binary वाले हैं इनके लिए मैंने अल्ली separate वीडियो बनाई है binary, hexadecimal, decimal, सारे conversion मैंने आपको बताए है प्लीज जाकर उस वीडियो को देख लेंगे तो आपका binary का question एक जरूर मिलेगा वो आपको कबर वहां से हो जाएगा और syllabus जरूर एक बार आप देख लें जो मैंने आप पर दिया हुआ है पेज नमबर बारा पर चलते हैं यहां पर तो यह आटिटूस का जो सलेबस है question आपके जो पूछे जाएंगे इसी से आएंगे आप देख सकते हैं अगर आप बुक उठाके अपना सलेबस उठाके देखें और यह पेपर से उठाके देखें पीबसेस के तो आपको सारे question इनी से मिलेंगा अब जिसे बांदरी बगारा का question है तो यह आपका यहां पर दिया गया है कि कौन से chapter में आपका है तो computer बांदरी, decimal, conversion, पहर एक question आपको इसी के अंदर मिल जाएंगे उसके आद आपका जो main important है वो क्या है आपका इसमें word processing हो गया, spread sheets हो गया और आपका presentation हो गया, तो यह इसके भी question आपको यहां मिले हुए, यह आपका word का question हो गया, यह आपका database का question हो गया, यह आपका information technology जो यहां पर आपका दिया गया कि advance question के चकर में word excel power point के basic question है जो उसके tools आप use करते हैं, उसके आप focus कर लें, tools यहां पर सारे आपके दिये गए, वो tools आप जरूर देख लें एक बार, जैसे कि यहां पर आपका दिया गया है, sliding, war, adding क्या होता है, formatting क्या होता है, page note, यह सारी चीज़ आप, इसमें आपका formula आपको पता होनी चाहिए, बिल्कुल basic से चीज़ है, इसमें आपका जो आगया, आपका command form का basically पूछा कम जाता है, इसमें आपका installation हो गया, इसे windows, software बगएर और आपका hardware हो गया, RAM हो गया, ROM हो गया, और दूसरा आपका चीज़ है, disk cleanup हो गया, disk documentation हो गया, Linux booting हो गया, windows booting हो यह सारी चीज़ें आपकी इसमें से पूछी जाती है, और एक question आपका multimedia करेता है, तो इस पेकार से question आपका बनता है, number मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ, मालेजिए आपको तीन number से मैं start करता हूँ, अगर तीन number question मिले, तो 5-6 line आप कम से कम लिखे, 4 number question मिले, तो 8-9 line question question लिखे, 5 number question मिले, तो 10-12 line question लिखे, तो आपका एक page कम से कम हो जाएगा, 5 number question में एक page आपको लिखने लिखना है, और question जब आप complete कर लिएगे, उस नीचे line कीदे करें, side में line कीदे करें, number लिखा करें, heading यहाँ पर डाला करें, और एक-एक heading यहाँ डालके point wise लिखने कोसि पर जाएगे, जब आप सारे question attempt कर लेंगे, और इस अनुसार लिखेंगे, इतने-इतने line के अनुसार, तीन number question है, तो यह नहीं कि आपने land का full form भूझ लिया, तो आप लिख दें, only land is a full form of local area network, इतना लिखके आप चलिया तो यहाँ इसा ना करें, थोड़ा उसके बारे में लिखें, क्या-क्या होता है, इस पकार से आप question करेंगे, तो अराम से आपको 35-40 number अराम से मिल जाएंगे, जैसा मैंने आपको calculation करके बताया, हिंदी में लिखें, इंग्लिस में लिखें, आप यही pattern आप follow करें, और आप अपना लिखते चले हैं, तो आसा करते हैं, आपको स सवाल ने, तो comment में पूछें, WhatsApp पर message करें, नमबर मैंने दिया हुआ, 700-765-9485, इस नमबर पर मुसको WhatsApp करें, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी, और मैंने आपको बता दिया, question किस पकार से आएंगे, तो यह जो pattern है, वो आपका सभी ज्याम के लिखेंगे, तो यह जो pattern है पांच से साल के paper, तो भी आपके लिए helpful होगे, जहां से आपको mock test मिल जाएंगे, चैनल पर जो mock test करा जा रहे हैं, उसको देखें, जो कुछ नए question आपने PDF से purchase कियें, वो question देखें, और book से देखें, जो आपके पास book है, तो इतने ज्यादा question आपके पास हो जाएंगे, उत आपके नहीं होती ही, नकल होगे, तो आप इसले साल देख सकते हैं, इलावाद में क्या होता, center को सीज़ किया गया था, दुबार आपके paper हुए थे, तो नकल की चक्के मिना रहे हैं, इतना आपना करें, परची और ची कुछ ना लेकर जाएं, ज्यादा best होगा, basic सा paper है, ब इलकु सेयर कर दें, काफी लोग को helpful होगी, तो चलिए दिखते हैं, पहला जो आपका question है, free of cost, repair of software, bug available at internet is called, तो मैं हिंदी में explain कर दूँगा, basically, English में question लिखने में असानी होती है, अगा हिंदी में type करेंगा, तो समय जाएगा, जाएगा, तो आपको पूचा कि पूचा कि यह नया question है, अभी तक नहीं आया, किसी भी module में आप उठा कर देख सकते हैं, तो आप इसका answer बताएं, फिर मैं इसका answer, इसी में मैं रिलिक दिया है, अभी मैं click करूँगा, जैसे आपका सामने answer आजाएगा, तो basically यहापे free of cost, repair of software, अगर कोई bug available होती है, तो internet में उसको हम download करते होंगे google पे, तो हाँ पर exe file या rr file या फिर patch file उसकी होती है, तो वही patch file होती है, जिसके मादर में उसको repair बगारा कर सकते हैं, tutorial से आप सिर्फ देख सकते हैं, repair ने कर सकते हैं, उसको आप अपडेट ले सकते हैं, यानि कि पुराना के नया add-on यानि उसमें कुछ और add कर सकते हैं, plug-in कर सकते हैं, लेकिन patch file जो उसके पूरा software का database है, जिसमें पूरा software होता लेकी उसमें आपको एड़ कर सकते हैं दोस्कों क्या करते हैं पैच फाइल जो कि आपकी एक कर दिया है इसका फुल फॉर्म भी डाल दिया है एडवांस रिचार प्रोजेक्ट एजनसी दूसरा आपका एन एफस और तीसरा एन एसे और डी है जो आपका है नन ऑफ दी तो जो भी आप लग रहा है पीछे नीचे कमेंट करें फिर मैं इसका अंसर बताता हूं तो जैर सी बात है काफी दिन से हम लोग पढ़ता है शुरू से पढ़ता है दी इंटरनेट बाद ओरिजिनली ए प्रोजेक्ट ओफ विच एजनसी इस कॉल्ड आर्पा नेट जिसको हम लोग बोलते हैं इसको आप देखेंगे तो आप्शन मिल जाएगा आपको ए तो फर्स्ट है इसका फुल फॉर्म भी कभी कभार आपको पूछा जाता है नेक्स्ट कोसन पर चलते हैं वीच और दी फॉल्विश से करेक्ट फार्मेट और इमेल कॉमें कोसन ने मोशन most important question है तो कौन सा इसमें से email address जब लिखते हैं तो कौन सा इसमें से format है वो एक जब correct है क्योंकि उसका domain name hosting name service provider website कहां से है वो सारे चीज़ें इसमें आपकी होनी चाहिए तभी आपका email वो जाएगा नहीं तो वो error आपको सो होगा तो कौन सा इसमें से आपको सही लग रहा है ABCD आप email लिखते हैं जैसे कि अपने नाम के आगे इसे टेक वीडियो गुरू एडरेट जीमेल डॉट कॉम तो इस बगार से हम लोग यूज करते हैं यहीं कि जो है HTML तू करते हैं है HTML किसलिए यूज करते है क्या बनाने के लिए शेंखोंदे मसीन लेंग्वेज बनाने के लिए, ओनग लिए वेब सेर्वर के बनाने के लिए, तो सिंपल सा HTML आपके एक progarming Language है, जिसको कहते है hypertext markup language अब आप बताएं इसमें से आपको कौन सा option इसमें से ठीक लग रहा है फिर मैं आपको बताता हूँ तो इसका जो option बनेगा उसी option बनेगा web pages, web server कभी नहीं बना जाते हैं web server पे तो आप जो page बनेंगे उनको यहाँ पे uploading की जाएगी और जैसे कि आपको यह rack होगा यह आपके server लगे हैं और यह आपका website है computer में जो आप चला रहे हैं और इसमें जो भी आप page बनाएंगे यहाँ पे वो page इसमें store होगा तो simple सा process है तो option बनेगा यहाँ पे c high level language, machine level language यह आपकी languages है next question पे चलते हैं the computer जागरन www four time यहाँ पर डवलू है तो इसको क्या कहेंगे आप तीन वाइ डवलू को डलते है worldwide web अब यह four times दे आगया काफी वार यह पूछा गया important question है तो इसका answer बनेगा A बनेगा worldwide web warm तो इसका option बनेगा A worldwide web warm next question पे चलते हैं the process of transferring file from a computer on the internet to your computer is called तो काफी जादा common है यह भी काफी वार आ चुका है आप रुठा कर देखे 2011 से 13 के 14 बीट में आपको इसका answer मिल जाएंगे तो computer में कोई file आपकी है उसको online server पे ले जा रहे है तो इसको uploading downloading क्या कहेंगे FTP किसके मादम से ले जाएंगे तो इसको है download करना कहेंगे याने की यह आपका server लगा है और यह आपका computer है तो यहाँ पे कोई data store है यह आपका internet है इसमें आप ले रहे हैं data अपने computer में तो क्या कर रहे हैं वहाँ से आप server पे download करना है कोई game होगा वीडियो के audio को भी file आपकी वह हो सकती है तो option मनेंगा downloading करना और uploading करना तो यहाँ से FTP आपका server होगा option यहाँ से uploading आप करेंगे FTP के माद्यम से server को अपने web page को website को अपने server पे ले जाना next question तो इसका option D है and internet terminology IP means IP का means आपको बताना है basically क्या है तो internet protocol simple सा है option मनेगा यहाँ पर B next question है a website front page oblique main page is called यानि की website का जो पहला page होता है जैसे open करते हैं उसको मनें क्या करते हैं browser page, search page, home page या bookmark बहुतीजी question है C option मनेगा कोई भी आपका browser front page होगा उसको मनें basically home page करेंगे यसे की कोई website होती यहाँ पर आप लेखें तो सबसे पहले यहाँ पर menu आप बनाते हैं home फिर बाकि जो भी आपका जिस काराण की website और जिकेसेन की हो उस परकार से आप menu create करते जाते हैं तो पहला जो button होती वो आपका उक्यालाता है home page तो option मनेगा C which of the following is not a search engine कौन सो search engine नहीं है Bing, Yahoo, Google और Windows तो simple सा अपसान है D बनेगा Windows आपका operating system होगा बाकि जो आपके हैं जो हैं आपके search engine है C-A-R-C-H search engine तो option मनेगा D, Windows आपका है OS next question है verification of a login name and password as known as यानि कि verification करते हैं हम लोग login और password करके उसको हम लोग क्या कहते हैं configuration, accessibility, authentication और login in C option बनेगा उसको कहते हैं authenticate करना next question है internet explorer false under यानि कि internet explorer कि इसके अंदर false करेगा operating system, compiler, browser और IP address पता हैं जो भी है तो IP address जो आपका है internet explorer जो आपको काम करेगा वो आपका क्या होगा कोई browser होगा जारती बात है IE लिखते हैं हम लोग internet explorer version 9 जो कि इसमें चलना है हो सकते हैं आगे भी चलना हो 1011 तो इसमें आप किसमें एक्सेस करते हैं इसको operating system में तो आप करते ही है operating system में हम लोग browser को open करते हैं और browser में आपको क्या होता है internet explorer तो इस पकार से internet explorer बिसक्ली क्या है आपको एक browser का नाम है तो आपको पता होना जीए इसी लिगाम आपका modular firefox लिख देता या फिर opera लिख देता या chrome लिख देता से साला आपको किसके अंतर गता आता browser के अंतर गता तो option मैंने का c browser what is the full form of www तो simple सा है wide wide web कई बार आ चुका है आपका common question है time ने इस पे वेश करेंगे आगे बढ़ते हैं full form of HTML मैंने आपको बता दिया option है a hypertext markup language ये period है question ये moving from one website to another website is called यानि कि एक website से दूसरी website में जा रहा है उसको कहेंगे be browsing करना इसमें कोई downloading और uploading या attachment नहीं आएगा attachment अलग की है browsing यानि कि ये है आपके website इसे कि आपने आपे google खोला हुआ है अब इसमें आपको search कर रहा है और जब आप search करेंगे तो दूसरा page open होगा तो यानि कि एक website ये दूसरी website जब आप जा रहा है तो वहाँ पर आप या कर रहा है browsing करना moving one website to another website is called browsing option में बे ये computer on internet are identified by computer आपका जो है internet identify करता कि इसके मादब से email state address IP address और none of the तो जाए ऐसी बात है IP address हर आपके computer की कोई भी आप cp लगा होगा monitor लगा होगा तो आप देखते हैं उसकी IP address होती है जब आप net connect करते हैं IPS से तो सबकी IP address आपकी इस परकार से हैं वहाँ पर जब आप रन कराकर देखें कमांड के बाटम से तो वहाँ पर आपको एक यूनिक IP address परकार से दिखाई देगी जिससे आपको पता जाएगा यह computerist location पर चला है next question है starting with Microsoft Office 23 photo editor was renamed to नहीं कि जब आपका starting वाथ Microsoft Office 23 photo editor को किस नाम से rename किया गया था बी option बनेगा photo editor उसका नाम था पहले 23 मेंजर उसका picture manager आप देखेंगे आपको में option मिलता है जिससे आप photo बेर को crop बगरा करते है is Microsoft work is part of the Microsoft Office suit क्या Microsoft work जो है वो part आपका Microsoft Office suit का जाएस या no option मनेगा b no Microsoft work आपका अलग part feature of MS Office that save the document automatically after certain certain interval is called हैनी कि आपको जो MS Office में जो saving का feature मिलता है वो automatically interval करता है कि इसके मादम से save as save save as auto save या backup जो कि option मता है C option मनेगा auto save option से जाएर सी बात है automatically है तो auto save आएगा इन दोनों के लिए आपको mouse और keyboard का use करना पड़ेगा backup आपका अलग चीज़ है तो option मनेगा C auto save next question है what was the HTML editor that was part of Microsoft Office until 2003 तो कौन सा 2003 में Microsoft Office का software था जो हम लोग HTML editor के लिए use करते थे जो कि यह web page explorer यह front page यह dream river बता है जो भी option आपको बता हो आपने कभी use किया हो तो C option एक ही है front page का हम लोग 2 जा 3 में use करते थे जो कि आपका website designing के लिए use करते हैं बाकि D website और पहला भी आपका Microsoft Microsoft ने जो launch किया था वो 2 जा 3 में front page को launch किया था which feature is used to make selected sentence to all capital letter और all small letter तो कौन सा आपका feature है आपका word, excel, powerpoint जिसकी भी बात करें इसके लिए word का question है IT tools का आपका तो कौन से all chapters और all small letters के लिए कौन सा feature उसका रहेंगा change letter, change sentence, change case या change word बहुत easy question है, अच्छा question है मैं आपको दिखा दूँगा software के मादनें से तो option जो बनेगा, वो C बनेगा change case यह option आपको कहां मिलेगा इसे कि मैं आपको दिखाऊ तो यहाँ पर आपको change case यह आप देखेंगे option आपको मिलेगा तो कहते हैं change case जैसे आपने sort में लिख दिया अगर आप इसको capital करेंगे तो यहाँ पर option मिलेगा sentence case हो गया आपर case हो गया, इस पकार से कोई भी case में आप इसको तो option में आपको change case next question है which of the which of the software application was not part of the first version of Microsoft Office कौन सा था जो आपका first version of Microsoft का नहीं है तो simple option है see outlook confused नहों है यहाँ पर which of this software was not part of first version, पहले version आपका नहीं था जो है see go to to go to a specific location in a document we use कौन सी specific location में document को use कर सकते हैं, table of content में hypertext में या bookmark या micro में option में यह सी bookmark location यानि कि दो चीज़ों को add कराना है bookmark करना है उसका आपका होगा location आपको देना पड़ा है किसी document को use करने के लिए office 365 is now the most popular cloud application in the world but when did it debut? किस वर्थ में यह release हुई थी? तो 28 जून के असफ़ाद 2011 में यह आपका release हुई थी हो सकता आपको ना पता हो तो option मेने का see यहाँ पर आप देख सकते हैं 2011 office 365 आपके mobile में आ जाता हूँ जैसे आप उसको इंस्टॉल करते हैं विच वन इस दी मोस्ट पॉप्लर रिलीज शुटेबल रीजन तो यूज मैक्रों इन MS Office Word Excel PowerPoint etc कौन से एक रीजन है जो की MS Office में मैक्रों को यूज करने के आपका सहुलियत देता है कौन सा ऐसा है तो रिकॉर्ड साउंड रिकॉर्डिंग साउंड के लिए तो आटोमेटिक रिपीटाइटीब टास्क के लिए या तू रिकॉर्ड माउच और टू रिकॉर्ड की स्टोक बताएं काफ़े छो उप्मॉसन है आपसन मैंने का बी ऑनली तू आटोमेटिक्ट रिपीटेटिएटीब टास्ट नेन्स कोश्टन है सूपर इसकिप्ट सब इसकिप्ट और इस्टिक्स थ्रो आर नोग एस यानि iki सूपर इसकिप्ट बगरा सब किसमें fount में उस करते हैं fount style है या font effect या font के format है बहुत जी कोश्टन है font के आपके effect है जो कि इस परकार से जब आप कोई भी लिखते हैं से की तो सुपरिस्टिक इस परकार सो जाती ही line और सब के अलग अलग यहां पर car है तो option बनेगा c font effect can we edit a macro programmatically after recording 8 यानि कि recording के दोरान after recording के दोरान जो macro के क्या हम उसको एडिट कर सकते हैं yes or no option बनेगा a yes बिल्कुल उसको edit हम लोग कर सकते हैं we can start ms word by typing in कौन से command से आप यूज कर सकते हैं आपके win word में जाके आप उसको open कर सकते हैं option मनेगा a win word यानि कि command front में जाएंगे run पे इस परकार से और यहां पर लिख देंगे win word विंडो अब क्या दबाना है वह आपका open हो जाएगा Microsoft office user who was been certified by Microsoft is got m o s what is the full form of m o s most अच्छा कोशन है और अभी तक यह कोशन नहीं आया यह में उसका कहीं नहीं पूछा किया है see option मैंनेगा Microsoft office space list नोट कर लें और important question लगा दें m o s का full form यहां पर Microsoft office हम लोग यूज करते वर्ट Excel power point और इसमें m o s का full form पूछा गया है Microsoft Office specialist नेम दिए following under m s office software bundle that we use to create audio visual representation कि software के अंदर हम लोग को यह सारे चीज़े मिल जाएंगे audio वीडियो और visual representation तो एक ही software है आपका है c m s power point जिसके अंदर आप सारे animation slide audio वीडियो सब कुछ add करा रखते हैं can we assign a keyboard shortcut of our choice in macro क्या कोई shortcut की है आपके लिए assign कर सकते हैं ऐसे कोई key जो आपके micro को use कर सके ऐसे shortcut yes or no तो भी आप समयने का बिल्कुल है yes बता देंगे आपको कौन सी key है वो which one is the best spreadsheet application that comes with the ms office software group तो कौन सी आपकी है ms office software से जो आँ से निकल लई है aspect sheets के लिए तो एक ही आपकी है जायर सी बात है ms excel इस पेट सी आ गया या workbook आ गया option बनेगा ms excel we can apply border to we can apply कर सकते है border के लिए cell में paragraph में या table में तो d option बनेगा आप किसी में भी या आपकी excel की sheet है इस पेकार से अब आप इसमें चाहाँ टेबल बना रहे हैं चाहाँ भी बना रहे है cell पे लिख रहे हैं खाली इसो सभी में यहां पे बी आप बडल लगा सकते हैं पूरे में बोडल लगा सकते है कोई एक paragraph है उसमें बड़ लगा सकते है तो सभी में आप बड़ लगा सकते हैं तो उपसे मनेगा D, which is the shortcut key to open and dialog box, कौन सा shortcut key है, dialog box के लिए, C option मनेगा Alt F12, note कर लें, important है, you can not close MS Office application by, MS Office application में close करना है, तो किसके मादम से नहीं close का सकते हैं, option मनेगा D, close from file menu, file menu में आपको यह option नहीं मिलेगा, बाकि आप कट्टम पर क्लिक करें, आपको हो जाएगा, Alt F4 पर जाएगे, और exit from file menu में आपको मिल जाएगा option, close आपको option नहीं मिलेगा, exit option मिलेगा, close option नहीं मिलेगा, तो option मनेगा D, question समझें नहीं तो गलत हो जाएगा, आप A पर answer लगा देंगे, by default footer are printed on, by default footer print करता है आपका C option मनेगा, all pages को, by default जो आपका printer होगा, वो आपको all page print करके देगा, जब आप उसमें properties पर जाएगे, उसकी setting change करेंगे, तो वहाँ पर आपको number one, two, three, जितने pages नि निकाल देगा, अगर आपने printer का command दे दिया है, अगर आपको एक निकालना है, तो वहाँ पर आपको one, two, या three का option select करना पड़ेगा, the option portrait and landscape comes from, यानि कि portrait or landscape का option आपको किसमें मिलता है, page size में मिलता है, page orientation, page layout, page rotation, तो भी option बनेगा, page orientation, आप देखते होंगे, इस पकार से एक page बना रेता है, और एक इस पकार से page बना रेता है, या option आपको किसमें मिलता है, printer properties में, page orientation, या प्रिंटर करेंगे, print preview निकालेंगे, उसमें भी आपको option मिलता है, which shortcuts makes selected text italic, तो italic के लिए आपको पता है, काफिरें से उसकर रहे है, control, I, या option मनेगा, which key combination is used to insert a line break, line break करने क के लिए कौन से key use करेंगे, या option मनेगा shift plus enter, next question है, name the desktop database application that in part of desktop के लिए बोला है, और database application, तो ये कि आपकी MS access, सबके अलग-अलग कार्ड है, database के लिए होगी, आपकी word के लिए of little बगरा के लिए application के लिए होगी, presentation के लिए, audio video के लिए, और workbook और data sheet के लिए आपकी excel होगी, तो इस प्रकार से option मनेगा B, which menu group will be used if we want to change the type face of selected text, नहीं कि कौन सा group है, जिसकी अंदर आप change कर सकते हैं, आपके जो type face है, आपके font is selected text है, वो सारे चीज़ आपके इस menu के अंदर change कर सकते हैं, option मनेगा shift, format menu, format menu के अंदर जाके, आपनो कोई भी चीज लिखा है, उसमें color बड़ा सुटा सारी चीज़ है, आपके किस menu में जाएंगे, edit menu में नहीं होगा, view menu में नहीं होगा, tool menu में नहीं होगा, आपके किसम में होगा, format menu, which is the insert section of a column and a row on a workbook is called, नहीं कि जब कोई insert करते हैं, आप column या row में, workbook, work sheet में सुमने क्या कहते हैं, column value address of cell, t option मनेंगा cell, इसमें यह row हो गया, row column हो गया आपके यह, उसमें कोई चीज़ इंटर करेंगे, किसमें जाएगा, आपका cell में, तो उसको में लोग चाथा हैं कि, workbook is called cell, what types of chart is useful of, for comparing value over categories, यानि कि, what types of chart, जो आपके सभी category को cover करता है, उसको कहते हैं, B option मेंने, column chart, which function, which function in Excel, tell how many numeric entries are there, तो Excel में कौन सा ऐसा function है, जो कि, आपको how many number जो हैं, आपके, इंटर करने का प्राभधान देते हैं, number, या count, या sum, या check sum, of sum मनेगा, B, count, count feature कम लोग यूज़ करेंगे, a feature that display only the data column, according to the specified category, option मेंने, C, filtering, filtering tools का, आपके, Excel sheet में, जो कि, आपको, display कराएगा, सभी data column को, statical calculation and preparation of tables and graph can be done by using, किसके द्वारा आपका होगा, statical आपका जो करना सारा काम, B option मनेगा, या आपका statical दे दिया, calculation दे दिया, और preparation आपका table, graph बगारा, script किस में करते हैं, हम लोग, Excel में करते हैं, ना कि Photoshop में करते हैं, ना कि Photoshop में करते हैं, ना ही Notepad में, ना ही PowerPoint में, तो simple option मनेगा, B, question समझें, उसे में आपके answer है, what types of chart will you use to compare performing to two employee in the year 2016, याने कि what types of chart will be use करेंगे, दो, याने कि, दो year के, दो performance के, दो employee के year को calculate करने के लिए, column chart का line chart, pie chart और dot chart, option मनेगा, B, line chart, line chart कम लोग, basic use करेंगे, यहाँ फे, इस परकारते, दोनों के detail हैं आपके compare होके आजाएंगे, which one is not a function is MS Excel, MS Excel में कौन size में function नहीं होता है, sum होता है minimum, आपका average का जो है function आपको नहीं मिलेगा, maximum minimum और sum का feature आपको मिलेगा, option मनेगा, B, function in MS Excel must begin free, यानि कि, जब भी हम लोग function को use करते हैं, उससे पहले हम लोग equal to का sign लगाते हैं, तो option मनेगा, B, यानि कि, equal to लगाएंगे, इसके बाद, हुई भी आपकी drive आएगी, A, B, plus जो भी आप लगाएंगे, B, तो जो भी आप formal लगाएंगे, वो आपका लगेगा, option मनेगा, A, equal to पहले आपका लगेगा, which function, Excel, check some weather, a condition, is true or not, कौन सा function लगेगा, जो आपको condition को check करना है, check weather, true है और not, तो C, option मनेगा, if condition का, इन Excel, column, are labeled, S, यहने कि Excel की जो column होती है, इस पर कारते मैं आपको बताना चाहूँ, तो यहाँ पर आप देखते हैं, number लिखे होते हैं, एक side, और एक side आपकी column होते हैं, कि मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, आपको Excel पर, तो इस side आपको ABCD है, और यह आपको बताना, यह row है यह column है, तो वो आपको बताना है, basically इसमें, तो आपका पूछा गया, in Excel, column, are labeled, are called, तो option बनेगा, इसमें बताएं, यह option बनेगा, ABC, X, X, ता, column जो आपके हो गई, उसके next question इसमें एक पकार काओ दिया गया, वो भी आपको बताएं, the greater than sign जो आपका लगा, इस example of किस operator में आ changes over time, train.changes over time, कौन सा chart आपका सो कराएगा, pie chart, column chart, line chart, dot graph, यह आपको बताएं, यह अच्छे question है, यह आपका आपका आएगा, line chart, the process of arranging the items of a column in some sequence or order is known as, यहनि कि कोई भी data को आरेंट करना बगारा काम किसमें होगा, आपका, C होगा, sorting, sorting या filtering, basically details को आपके होगा, लेकिन इस इसका दूसरे चीज़ के लिए करते हैं, और इसका sorting करने के process करना है, sequence बलाना सारा चीज़े, तो इसको data को sort करना है, the feature of MS Excel quickly complete a series of data, कौन सा feature, study of series of data को complete करेगा, first thing से, auto fill feature, auto fill feature आप लगारेंगे, तो automatically data जो आपका वो fill होता जाएगा, what types of chart you are supposed to comparing part of whole, कौन सा option रहेगा, pie chart, pie chart के उसकरेंगे, तो सभी चीज़को आप compare कर सकते हैं, in Excel row are label, तो हापे column पूछा गया था, अब यहाँ रो पूछा गया, तो रो में आपके क्या होते हैं, यसा कि मैंने बताया, आपको अभी software के मादर्व से, तो यहाँ पे आपके column होगा, यह आपके row होगा, तो row में आ यहाँ आपका ABCD होता है, और next पर आएंगे, यहाँ पर आपको 123 यानी की row के बादे हम पूछा गया, next question, what do you use to create a chart, क्यों हम लोग यूज़ करते हैं, what do you use to create a chart, pie wizard, Excel wizard, data wizard और chart wizard, d option बनाएगा, chart wizard, how will you graphically represent expenditure in differential department, तो graphically representant करने के लिए, हम लोग यूज़ करते हैं, pie chart का, next question, what types of chart is good for single series of data, single series के लिए हम यूज़ करेंगे, pie chart, the basic unit of a worksheet into which you enter data in Excel is called, यानी कि basic unit of worksheet में Excel में enter करने के लिए हम लिए हम लिए हम करते हैं, यानी कि cell में, कोई भी चीज़ा आपको input करना वो आपका जाएगा cell में, तो इतने question से करीब 61 question थे, अगर आप page number यहां पर देखें, तो करीब 60 question थे, जो कि mix up थे आपके तीनों ग्याम के लिए, तो आसा करते हैं, आपको वीडियो अच्छे लगे होगे, कि सारे question का answer explain करते हैं, सौन में आगा होगे, वीडियो अच्छे लगे लाइक करें, सेयर करें, और WhatsApp को जोयान करें, जिस्टे कि आपको अच्छे तरह क्यालपल वीडियो मिलती रहें.